जिस तरह विराट कोहली का सेलिब्रेशन पैट कमिंस का विकेट गिरने के बाद साफ जाहिर था कि थोड़ा दबाव उनके ऊपर था, गेंदबाजों के ऊपर था, लेकिन दाद देनी पड़ेगी जिस तरह भारतीय गेंदबाजों ने इस पूरे टेस्ट मैच में जो जिस अनुशासन के साथ और धैर्य के साथ गेंदबाजी की और तारीफ के लायक है ऑस्ट्रेलिया के टेलेंडर्स जिस संघर्ष करने का जो जिस मानसिकता के साथ वो बल्लेबाजी कर रहे हैं, अगर टॉप ऑर्डर बल्लेबाज भी वही एटीट्यूड के साथ बल्लेबाजी करते तो रिजल्ट अलग होता, लेकिन श्रेय मैं बिल्कुल देना चाहूँगा भारतीय गेंदबाजों को।
बिल्कुल। इकतीस रनों से भारत ने एक शानदार जीत दर्ज की ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ एडिलेड टेस्ट में। इसी के साथ इस श्रृंखला में एक शून्य से बढ़त ले ली है। मेरे साथ ESPN cricinfo match day Hindi पर vvs laxman. वीवीएस, 31 रन करीबी मामला होता।
जी हाँ, थोड़ा दबाव ज़रूर था भारत के ऊपर। जिस तरह विराट कोहली का सेलिब्रेशन पैट कमिंस का विकेट गिरने के बाद साफ जाहिर था कि थोड़ा दबाव उनके ऊपर था, गेंदबाजों के ऊपर था, लेकिन दाद देनी पड़ेगी जिस तरह भारतीय गेंदबाजों ने इस पूरे टेस्ट मैच में जो जिस अनुशासन के साथ और धैर्य के साथ गेंदबाजी की और तारीफ के लायक है ऑस्ट्रेलिया के टेलेंडर्स जिस संघर्ष करने का जो जिस मानसिकता के साथ वो बल्लेबाजी कर रहे हैं, अगर टॉप ऑर्डर बल्लेबाज भी वही एटीट्यूड के साथ बल्लेबाजी करते तो रिजल्ट अलग होता, लेकिन श्रेय मैं बिल्कुल देना चाहूँगा भारतीय गेंदबाजों को।
बिल्कुल। तो चलिए, इससे पहले कि हम गंभीरता से एनालिसिस करें इस मैच की, मैं वीवीएस के साथ एक क्विक फायर रैपिड फायर खेलूंगा। तो वीवीएस, आपको आपको प्रोफेसर का काम करना होगा। मुझे 10 में से कितने नंबर आप इन्हें देंगे? रविचंद्रन अश्विन
छः,
छः, ईशांत शर्मा,
सात,
क्या बात है, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद शमी, क्या बात है, बॉलर्स को आप साथ, आप काफी स्ट्रिक्ट प्रोफेसर रहे होंगे।
सात, सात। <laughs> जी हाँ।
पुजारा की बैटिंग,
दस पे दस।
जा क्या बात है। चलिए, पुजारा के अलावा स्ट्रिक्ट हो तो हाँ, तो बल्लेबाजों के लिए आ जाते हैं नंबर, बढ़िया।
ये मत बोलना कि मैं स्ट्रिक्ट सिर्फ गेंदबाजों की तरफ हूं मैं।
पुजारा के अलावा बाकी की भारतीय बैटिंग,
आ, चार,
हम्म, ऑस्ट्रेलिया की बैटिंग,
तीन।
<laughs> सोचा भी नहीं था कि कभी ऐसे बोल सकते और वो भी फ्लैट विकेट पे।
अच्छा, ऑस्ट्रेलियन के टेलेंडर्स बतौर बल्लेबाज सात।
हाँ। तो चलिए एक काम करते हैं, मैं टेल एंडर को एक एक पॉइंट ज्यादा दे देता हूँ, तो चार कर लेते हैं उसे, सात कर ले, इतने पॉइंट टेल एंडर को, क्या बात है।
नहीं नहीं, अच्छा अच्छा चलो, हाँ टेल, अरे कितना जबरदस्त बल्लेबाज है।
तो अगर गेंदबाजों को आप पॉइंट देंगे तो वही बल्लेबाजी के लिए ही देंगे। <laughs> चलिए, ऑस्ट्रेलिया की बॉलिंग दस में से कितने नंबर?
सात,
ठीक है, और कोहली की कप्तानी, ओके, और आखिरकार इंडिया को इस जीत में ओवरऑल आप कितने नंबर देंगे?
छः, छः।
हम्म, मतलब स्कोप ऑफ इंप्रूवमेंट अभी भी है।
काफ़ी ज़्यादा है, खासकर बल्लेबाजी में।
जी जी।
देखिए, अगर पुजारा वो रन्स नहीं बनाते पहले इनिंग में और दूसरे इनिंग में वो साझेदारी नहीं होता अजिंक्य रहाणे और पुजारा का बीच में, तो बहुत मुश्किल होता भारतीय टीम को इस मैच जीतना। और अगर आप तुलना करते हैं दोनों टीमों के, ऑस्ट्रेलिया टीम जो है अनुभवहीन बल्लेबाजी उनके टीम में है, लेकिन इतना अनुभव है भारतीय टीम में बतौर गेंदबाज या बल्लेबाज, तो ये मैं मेरा मानना है कि थोड़ा क्लोज हो गया और अपने पोटेंशियल के हिसाब से बल्लेबाज ने एक बार फिर आ, नहीं नहीं खेला इस टेस्ट मैच में।
विराट कोहली ने नया इतिहास रचा है भाई, भारतीय कप्तान और इंडिया बनने के नाते। आ, देख लेते हैं कि ऑस्ट्रेलिया में जो है पहला टेस्ट, शुरुआत हमेशा खराब रहती है टूरिंग टीम की, लेकिन ये आज एडिलेड में इतिहास रचा है क्योंकि 12 मैच में पहली बार फर्स्ट टेस्ट मैच में भारत विजयी रहा है। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ओवरसीज सीरीज में शुरुआत या लीड लेना भारत के लिए ज़्यादा कॉमन नहीं है वीवीएस।
जी हाँ। जी हाँ, अवे अवे टीम के लिए पह, पहला मैच जीतना थोड़ा मुश्किल होता है क्योंकि अलग कंडीशन से आप आपके देश के बाहर जाकर खेलते हैं, चुनौती वाली कंडीशंस मिलता है, तो बहुत जल्दी उस कंडीशंस के हिसाब से आपका गेम में बदलाव लाना ज़रूरी बन जाता है। लेकिन ये बहुत बढ़िया बात है भारत के लिए क्योंकि हमेशा पहला टेस्ट मैच अगर आपके तरफ नहीं जाता तो दबाव आप महसूस करते हैं और होम टीम को एडवांटेज मिल जाता है। लेकिन अभी जब आप पहला टेस्ट मैच जीतते हैं, दबाव पूरा होम टीम के ऊपर आ जाता है और वो दबाव सोखने की क्या क्षमता है, मानसिकता है इस ऑस्ट्रेलियन टीम में, मुझे नहीं लगता है।
हम्म, और अगर अगर रिजल्ट की भी बात करें तो भाई केवल 31 रनों की आ, का फ़र्क था दोनों टीमों में, तो शायद आखिर में विराट कोहली, रवि शास्त्री थोड़े से नर्वस तो रहे होंगे। और सबसे कम रनों से जीत अगर इंडिया ऑस्ट्रेलिया टेस्ट में हम बात करें तो 2004 में वीवीएस खेले थे उस उस शानदार मैच मुंबई में, आपके रन भी बने थे दूसरे पारी में, और जहां 13 रनों से भारत ने वो टेस्ट तो बचा लिया, सीरीज ऑस्ट्रेलिया को चली गई।
जी हाँ।
ब्रिस्बेन में 1977 में ऑस्ट्रेलिया, बॉब सिम्पसन की ऑस्ट्रेलिया ने बिशन बेदी की इंडिया को हरा दिया था। सुनील गावस्कर ने शानदार शतक रचाया, लेकिन 341 रन का जो टारगेट था उससे 16 रन चूके भारत, रिकॉर्ड होता था उस टाइम का। और फिर ये एडिलेड टेस्ट तो तीसरे नंबर पर। तो जब ये ऐसा टेस्ट मैच होता है वीवीएस, जब आप मान समझ लेते हो कि भाई अब तो बैट्समैन आउट हो चुके हैं, अब तो हमारी टेस्ट मैच होगी, और फिर अचानक लोअर ऑर्डर ऐसे रन बनाते जाए बनाते जाए, कम होती जाती है टारगेट, तो ऐसे एनवायरनमेंट कैसा होता है, फीलिंग क्या होती है जैसे आज भारत को शायद हुई होगी?
जी हाँ, थोड़ा दबाव ज़रूर आप महसूस करते हैं क्योंकि आप हमेशा यही उम्मीद करते हैं अगर आप टॉप ऑर्डर का विकेट ले लेते हैं तो काफ़ी आसान हो जाता है लोअर ऑर्डर का विकेट लेना या टेल एंडर्स का विकेट लेना। लेकिन ये एक समस्या भारत आ, के सामने पिछले दो साल से नज़र आ रहा है क्योंकि आप इंग्लैंड का दौरा देख लीजिए, पहले चार पांच विकेट जल्दी ले लेते हैं, उसके बाद जो है टेलेंडर्स आकर या लोअर ऑर्डर बल्लेबाज जैसे सैम सैम करन हो या एक मैच में जॉस बटलर नंबर छः में आकर शतक बनाए, तो वो आकर एक पार्टनरशिप, एक साझेदारी बनाते हैं और जो दबाव टॉप ऑर्डर बल्लेबाज को आउट करने के बाद वो बनाते हैं भारतीय टीम और भारतीय गेंदबाज, वो दबाव निकल जाता है।
जी।
तो ये बहुत ज़रूरी है, मद्देनज़र इसके ऊपर ज़रूर ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि ऑस्ट्रेलियन टीम में गहराई है बल्लेबाजी में और क्षमता तो है, लेकिन टॉप ऑर्डर के पास जो मानसिकता नहीं है ना दबाव सोखने की, वो मानसिकता मुझे लगता है कि नेथन लायन के पास है, पैट कमिंस के पास है और मिचेल स्टार्क के पास है।
हम्म। बिल्कुल जी। मिचेल स्टार्क के पास भी है, बिल्कुल।
तो है इनमें गहराई बल्लेबाजी में।
और आज तो जॉश हेजलवुड ने भी साथ निभाया नेथन लायन का आखिर में।
जी हाँ जी हाँ।
तो जितनी भी तारीफ हम करें भारतीय गेंदबाजों की, और बिल्कुल वो क्रेडिट डिजर्व करते हैं, लेकिन फिर भी आप इस मुद्दे को कैसे एड्रेस करें कि लोअर ऑर्डर सफाई से भारतीय गेंदबाज साफ नहीं कर पाते?
जी हाँ। देखिए इस इस मैच में तो मैं ज़्यादा इसके ऊपर ध्यान नहीं दूँगा क्योंकि अभी भी ये बहुत बढ़िया पाँचवें दिन में भी अच्छा विकेट था ये।
जी।
ऐसा कुछ मदद नहीं मिल रहा था तेज़ गेंदबाज को कांटा नहीं बदल रहा था, स्विंग नहीं हो रहा था, स्लो विकेट था। तो जिस बल्लेबाज ने वो धैर्य के साथ खेलने की मानसिकता से खेल रहे थे तो आउट करना बहुत मुश्किल था। लेकिन अगर हम इंग्लैंड के बारे में बात करते हैं या साउथ अफ्रीका के बारे में बात करते हैं तो जिस मानसिकता के साथ टॉप ऑर्डर बल्लेबाज को आउट करते हैं भारतीय गेंदबाज, वो गेम प्लान, वो रणनीति बनाते और रणनीति के ऊपर विश्वास जताते, वो पेशेंस और वो विश्वास रणनीति के ऊपर जब लो ऑर्डर बल्लेबाज या टेलेंडर्स आते हैं वो विश्वास नहीं जमा जमा पाते भारतीय गेंदबाज। तो कहीं ना कहीं रणनीति के ऊपर ही आप ज़्यादा ध्यान देंगे तो बेहतर होगा।
हम्म।
अगर आप विकेट लेने की कोशिश करते, अरे गेंद में विकेट लेने की कोशिश करते तो रन्स भी निकल जाता है और जब रन्स निकलता है थोड़ा साझेदारी भी पनपती है तो दबाव जो है बॉलर के ऊपर वापस आ जाता है।
हम्म। बिल्कुल। और जितनी हम तारीफ करें अगर अगर भारतीय गेंदबाजों की, तो ये ये आंकड़े मुझे बहुत ही दिलचस्प लगते हैं क्योंकि रविचंद्रन अश्विन ने लगभग सतासी ओवर डाले, जो काफ़ी रिकॉर्ड है उनके लिए।
काफ़ी ज़्यादा ओवर्स है। जी हाँ जी
जसप्रीत बुमराह, जिसके हम कहते हैं कि भाई वर्कलोड उनका मैनेज करना पड़ेगा, संभल के देखना पड़ेगा, अट्ठाईस अड़तालीस ओवर डाल चुके हैं।
या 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 या
मोहम्मद शमी की भी वर्कलोड, ईशांत शर्मा तो हम जानते हैं कि भाई मशीन की तरह बॉलिंग करते जा सकते हैं, लेकिन अब क्या मसला होगा कि फिटनेस की या फिर कैसे कैसे संभाल पाएंगे, क्योंकि ये बहुत ही तारीफ काबिल है कि भाई काबिल तारीफ है कि इतनी बॉलिंग भारतीय गेंदबाजों ने की।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जी हाँ बिल्कुल। और देखिए जब आप फिटनेस के ऊपर ज़्यादा जोर देते हैं और खुद फिटनेस सेशन सीरियसली लेकर करते हैं और गर्व महसूस करते हैं एक फिट खिलाड़ी होने के लिए होने के कारण मेरा मानना है कि ये वर्कलोड ले पाए।
जी।
लेकिन चार दिन में टेस्ट मैच शुरू होने वाला है, पर्थ में शुरू होने वाला है, तो बतौर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर आप तैयार होना पड़ेगा आपको, क्योंकि आप आपके देश के लिए खेल रहे हैं।
हम्म
लेकिन एक चुनौती ज़रूर होगा भारतीय गेंदबाज को। अगर टॉस आर के या पहला गेंदबाजी आ गया ना तो वो वर्कलोड और और ज़्यादा महसूस महसूस होगा भारतीय गेंदबाजों को।
हम्म ये इम्तिहान होगा बिल्कुल।
लेकिन फिटनेस के ऊपर ज़्यादा जोर देते हैं, न्यूट्रिशन डाइट के ऊपर ज़्यादा जोर देते हैं और रिकवरी के ऊपर भी ज़्यादा जोर देते हैं।
हम्म
तो मेरा मानना है कि साइंटिफिक एस्पेक्ट है इनके ट्रेनिंग मेथोडोलॉजी में और इसी वजह से इतना ओवर डाल डाल रहे हैं। और देखिए एक चीज़ जो साफ जाहिर हो रहा है कि इतने ओवर डालने के भी डालने के बाद बावजूद भी आखिरी ओवर तक वो रफ्तार कम नहीं हुआ।
हम्म
उसका मतलब है कि स्ट्रांग है, ताकत है इस भारतीय तेज गेंदबाजों में।
जी। तो चलिए अभी थोड़ी सी बात बल्लेबाजी की भी करते हैं भारत के हिसाब से। और वीवीएस ने जित भले ही ये परफॉर्मेंस सेलिब्रेशन के लायक हो, लेकिन वीवीएस ने आखिरकार ओवरऑल केवल छः अंक दिए भारत को दस में से अपने रैपिड फायर में, क्योंकि बल्लेबाजी की अगर हम बात करें वीएस तो इंप्रूवमेंट का स्कोप तो काफ़ी है। अगर हम एक नज़र डालें टॉप बल्लेबाजों की इस मैच में तो चेतेश्वर पुजारा शायद दोनों टीम में अंतर वही थे और टिम पेन ने भी यही माना।
बिल्कुल। या।
लेकिन बाकी की बैटिंग के लिए आप क्या क्या रेमेडीज देखेंगे कि चार दिन के पहले क्या एडजस्टमेंट्स कर ले?
देखिए रन्स नहीं बनाए इसके बारे में ज़रूर सोचेंगे वो लोग, लेकिन किस तरह आउट हुए और क्या शॉट्स खेल कर आउट हुए इसके ऊपर ज़रूर सोचना पड़ेगा और बदलाव मैं देखना चाहूँगा, क्योंकि देखिए क्षमता है इन बल्लेबाजों में, टैलेंट है।
जी।
अगर टैलेंट को आप परफॉर्मेंसेस में तब्दील नहीं करेंगे तो खुद को भी फ़ायदा नहीं है और टीम को तो बिल्कुल फ़ायदा नहीं है। और जिस तरीके से आउट हुए, के राहुल देख लीजिए, मुरली विजय देख लीजिए, ऋषभ पंत देख लीजिए, विकेट फेंक कर आप आउट हुए। आप आउट हो सकते हैं अगर अच्छे गेंद के खिलाफ आप आउट हुए तो कोई मसला नहीं है, लेकिन खराब शॉट खेलकर आप तोहफा दे देते विपक्षी टीम को तो कहीं ना कहीं दिमाग या मानसिकता में आपको आपको सोचना पड़ेगा। तो ये बदलाव मैं देखना चाहूँगा, लेकिन दाद देनी पड़ेगी तारीफ के लायक है पुजारा, जिस तरह दोनों इनिंग में अपना ओन स्टाइल, you know, जो स्वाभाविक गेम और गेम प्लान से उतरते और खेलते और उस गेम प्लान के ऊपर विश्वास जताते पुजारा, वो देखकर मज़ा आया।
जी। बिल्कुल। हम्म।
और खासकर पहले इनिंग में जब चार विकेट गिर चुके थे, धैर्य के साथ, पेशेंस के साथ विकेट के ऊपर टिक गए थे और जब टेलेंडर्स के साथ खेले काफ़ी ज़्यादा स्ट्राइक खुद पुजारा ने लिए और बड़े बड़े शॉट खेले।
हम्म।
मैंने तो देखा नहीं पुजारा को अपर कट के ऊपर छक्का मारते हुए या पुल शॉट हुक शॉट खेलकर इतना आक्रामक रवैया अपनाना मैंने देखा नहीं पुजारा।
जी। बिल्कुल।
ये अच्छा अच्छा लगा। और दूसरे इनिंग में आप ज़रूर वो साझेदारी पुजारा और रहाणे के बीच में जो साझेदारी थी वो महत्वपूर्ण साझेदारी थी।
जी। और अगर निजी रूप से देखा जाए तो भाई चेतेश्वर पुजारा ने अभी काफ़ी इतना इतनी अच्छी परफॉर्मेंस दी। विराट कोहली के बल्लेबाज भी तो सवाल हम नहीं उठा सकते, लेकिन बाकी के सारे बल्लेबाज काफ़ी कुछ है।
जी।
They have to अपने आप की, अपने खुद की जगह के लिए बनाने के लिए, कायम करने के लिए। के राहुल और विजय की बात करें तो जब पृथ्वी शॉ फिट होंगे तो शायद उनमें से कोई भी एक आउट हो सकता है।
जी जी
अगर भारत कल पांच गेंदबाज के लिए तो रोहित और रहाणे के बीच भी टॉसअप है, ऋषभ पंत कल रिद्धिमान साहा अगर फिट हुए तो ये सीरीज बल्लेबाजी काफ़ी मौके उनको गंवाने नहीं चाहिए।
जी जी हाँ, देखिए आप स्थान के लिए तो नहीं खेलना चाहिए।
जी।
जब आप भारत के लिए खेलते हैं, अंतर्राष्ट्रीय cricket खेलते हैं आप, तो अगर आप जाकर अपनी जगह के लिए खेल रहे हैं तो वो सही अप्रोच नहीं है।
हम्म, बिल्कुल।
मेरा मानना है कि देखिए एक रणनीति बनाना चाहिए और वो रणनीति ऐसा बनाना चाहिए जिससे आपको स्कोर करने के लिए ज़्यादा मौका हो।
हम्म।
और के एल राहुल का मैं उदाहरण देना चाहूँगा। आप देखिए T twenty shots test match cricket में आप नहीं खेल सकते। अगर चुनौती वाली कंडीशंस है जहाँ पे बॉल कांटा बदल रहा है या स्विंग हो रहा है और आपको लग रहा है कि एक दो बॉल में आप आउट हो जाएंगे तो आप वो चांस ले सकते हैं, वो काउंटर अटैकिंग नॉक खेल सकते हैं। जब आपको पता पता है कि ये सपाट विकेट है और इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है गेंदबाजों के लिए, तो जो धैर्य के साथ आप पुजारा या अजिंक्य रहाणे में आप आपने देखा, या पैट कमिंस जो नंबर नौ बल्लेबाज है या नंबर दस बल्ले नंबर नंबर आठ बल्लेबाजी में बल्लेबाज है, उन्होंने आकर संघर्ष कर कर धैर्य के साथ खेलकर 121 गेंद खेलने के बाद आउट हुए थे।
जी। हम्म। जी। जी। हम्म।
तो क्यों नहीं कर सकते वो पुजारा के राहुल या मुरली विजय? तो ज़रूर मानसिकता में बदलाव मैं देखना चाहूँगा। हाई परसेंट शॉट्स के लिए आप, लेकिन हाई परसेंटेज शॉट्स के लिए। अब ऋषभ पंत को देख लीजिए आप, बड़े बड़े शॉट खेलने की क्षमता है, लेकिन हर एक हर एक शॉट जो हवाई फायर आप अगर खेलेंगे तो आउट होने की भी संभावना बढ़ जाएगी।
हम्म।
स्वीपर कवर थे फील्डर और सीधा फिंच के हाथ में स्वीपर कवर में आउट होकर गए। अगर आपको आक्रामक रवैया अपना अपनाना है तो अलॉन्ग द ग्राउंड भी आप बड़े शॉट खेल सकते हैं, चार रन के लिए खेल सकते हैं, सिर्फ छह रन के लिए क्यों आप खेलें?
हम्म। बिल्कुल।
तो इसमें सुधार मैं ज़रूर देखना चाहूँगा।
आक्रामक रवैया तो हम ज़्यादातर ऑस्ट्रेलिया से उम्मीद करते हैं, लेकिन इस ऑस्ट्रेलियन टीम के बारे में जो लिखा जा रहा है, कहा जा रहा है, देखा जा रहा है, अगर उस पर हम अगर गौर डालें तो फिर शायद कुछ सवाल जस्टिन लैंगर या टिम पेन को भी आ, आ, उनका जवाब ढूंढना पड़ेगा पर टेस्ट के पहले।
हाँ या हम्म
और अगर इस मैच के बारे में बात करें तो पुजारा अपने ही लीग में थे, बाकी के बल्लेबाज अपनी लीग में, और ऑस्ट्रेलिया की बैटिंग जो हमने डिफेंसिव नेचर देखा पहली पारी में और फिर सेकंड पारी में आपने कहा कि भाई लोअर ऑर्डर ने तो सिखा दिया और टॉप ऑर्डर, तो अगर आप ऑस्ट्रेलिया के कोच होते इस बार या कप्तान होते, आप किस तरह से उनकी बल्लेबाजी को के प्रॉब्लम को फिक्स करते?
बिल्कुल। देखिए, खुद के ऊपर विश्वास होना चाहिए। मैं ये नहीं मानता हूँ कि देखिए अगर आप अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे खेल रहे हैं और ऑस्ट्रेलिया जैसा महान देश के लिए आप खेल रहे हैं जो इतना गर्व महसूस करता है जब भी इंटरनेशनल cricket खेलता है, तो आपको पता होना चाहिए कि वो गर्व के साथ आपको खेलना पड़ेगा, वो पैशन दिखाना पड़ेगा। आप जाकर सॉफ्ट cricket नहीं खेल सकते।
हम्म।
और मैं पहली बार, क्योंकि काफ़ी समय से मैं ऑस्ट्रेलियन cricket को फॉलो कर रहा हूँ, मैं देखिए दो रन प्रति ओवर मैंने कभी देखा नहीं ऑस्ट्रेलियन cricket बल्लेबाज अप्रोच करते हुए, क्योंकि अगर आप बड़े, मैं ये नहीं मानता, तुलना तो मैं बिल्कुल नहीं करना चाहूँगा क्योंकि दिग्गजों के साथ तुलना करना सही नहीं है, लेकिन वो ऑस्ट्रेलियन बल्लेबाजों का जो माइंडसेट था, जो मानसिकता था, वो है कि पहले चार रन के लिए देखते और आखिरी जो ऑप्शन है वो है डिफेंस या बॉल को छोड़ना।
जी बिल्कुल। हम्म।
लेकिन अप्रोच ये जो है थोड़ा नेगेटिव अप्रोच नज़र आया। ज़बरदस्त गेंदबाजी का तो प्रदर्शन देखने को मिला है, भारतीय गेंदबाजों से उतना मौका भी नहीं मिला है, लेकिन वो जो बॉडी लैंग्वेज है ना वो काफ़ी डिफेंसिव लगा।
जी।
तो उसका मतलब है कि खुद के ऊपर, खुद के काबिलियत के ऊपर विश्वास नहीं है। अगर आपको विश्वास नहीं है, खुद के ऊपर भरोसा नहीं है, तो आप रन कैसे बनाएंगे?
हम्म।
तो भरोसा होना बहुत ज़रूरी है। और यही टिम पेन और जस्टिन लैंगर के सामने एक चुनौती है कि ये बल्लेबाजों के ऊपर कैसा आप आ, आ, काम कर सकते हैं और किस तरह खुद बल्लेबाज विश्वास जताएंगे अपने क्षमता के ऊपर।
हम्म। जी।
एक बहुत बड़ा चुनौती है, एक बहुत बड़ा सवाल है।
हम्म।
क्या ये जवाब ढूंढ सकते हैं? मुझे तो नहीं लगता है कि ढूंढ पाएंगे।
चलिए देखते हैं भाई अगर हो सके, लेकिन आखिर कमेंट में भारत पे ही लूंगा। अब वीवीएस, आपने खुद कहा कि शो के पहले में कि भाई एक ये जो शुरुआत में जो बढ़त ले, लेना एक बहुत बड़ी बात होती है।
जी हाँ जी हाँ
क्या ध्यान में रखना चाहिए भारतीय टीम को कि अब इस एडवांटेज को वो गंवा ना बैठे? 2014 में भी इंग्लैंड में सीरीज में आगे बढ़े थे लेकिन सीरीज गवा बैठे।
जी हाँ
आप एक ऐसी टीम में रहे हो साउथ अफ्रीका में जहां आपने लीड ली लेकिन फिर गवा बैठे। न्यूजीलैंड में आप लोग ने मैनेज कर लिया 2009 में कि भाई लीड होने के बाद हम सीरीज भी देख ले, तो क्या करना पड़ेगा वो?
जी हाँ। देखिए, बहुत ज़रूरी है कि पहला सेशन आपके तरफ हो, क्योंकि अगर आप टेस्ट मैच जीत कर अगला टेस्ट मैच खेलने के लिए उतरते हैं तो दबाव जो है जिस टीम ने वो टेस्ट मैच आ रहा है उसके ऊपर है। पहला सेशन में अगर आप बड़ा प्राप्त कर देते हैं और आप कंफर्टेबल पोजीशन में तो दबाव और ज़्यादा हो जाएगा उस टीम के ऊपर, तो ऑस्ट्रेलिया के ऊपर ज़्यादा दबाव हो जाएगा अगर आप पहला सेशन गेंदबाजी में या बल्लेबाजी में जो भी आप कर रहे हैं पहले उसके ऊपर आप जोर दीजिए। और एक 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 चुनौती ज़रूर भारतीय टीम के सामने है और ऑस्ट्रेलियन टीम के भी सामने है, वो है कि वो विकेट किसी को पता नहीं है। पहली बार ये नया जो ग्राउंड बना है ना पर्थ में, उसके ऊपर टेस्ट मैच हो रहा है, तो किसी को भी पता है नहीं है कि क्या एक्सपेक्ट करना है, तो समय लेकर खेलिए, लेकिन वो पहला सेशन जीतना बहुत ज़रूरी है। अगर पहला सेशन आप हार जाएंगे, वापस जो जो कॉन्फिडेंस के साथ, आत्मविश्वास के साथ आप पर्थ जा रहे हैं ना, वो फिर दबाव आपके ऊपर आ जाएगा।
जी
तो कॉम्प्लेसेंट बिल्कुल नहीं होना चाहिए और जो गलती एडिलेड में करे वो गलती को नहीं दोहराना चाहिए।
चलिए, उम्मीद है कि ये मोमेंटम, ये आत्मविश्वास भारत एडिलेड से पर्थ में ले जाए। धन्यवाद vvs laxman.
शुक्रिया, शुक्रिया।
पर्थ टेस्ट के लिए भी आप हमारे साथ शामिल रहेंगे, तो लक्ष्मण के एनालिसिस के लिए हमारे साथ जरूर जुड़े वो पर्थ टेस्ट में जो 14 दिसंबर को पर्थ में खेला जाएगा, नए स्टेडियम में खेला जाएगा। जहां तक एडिलेड का सवाल है तो भारत ने शानदार जीत दर्ज करके इस सीरीज में एक शून्य से बढ़त ले ली है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आप अपने कमेंट्स नीचे कमेंट बॉक्स में छोड़ सकते हैं। नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकॉन यानी इस घंटी पर क्लिक कीजिए।